आठवीं कक्षा के सभी बच्चों को जब सिनेमा ने बोलना सीखा, वीडियो दो में स्वागत करती हूँ। हमारा ये जो पाठ है, जब सिनेमा ने बोलना सीखा, श्री प्रदीप तिवारी जी द्वारा लिखित यह सीबीएसई के एनसीईआरटी Vasant Bhag दो में शामिल किया गया है। और ये जो पाठ है, उसमें लेखक ने यह दर्शाना चाहा है कि भारत में सिनेमा ने बोलना सीखा, अर्थात पहले मूक फ़िल्में बनती थी, लेकिन अब भारत में भी बोलने वाली फ़िल्में बनने लगी है। पिछले जो वीडियो में हमने डिस्कस किया था, भारत की पहली बोलती फ़िल्म का नाम है आलम आरा, और उसका जो रिलीजिंग था फोर्टीन मार्च 1931 को। And in the year 1929 M Irani को that is Ardeshir ईरानी को किससे प्रेरणा मिला कि वह आलम आरा स्टार्ट कर सके? जी हाँ हॉलीवुड की बोलती फ़िल्म शो बोट से उनको प्रेरणा मिली और उन्होंने चाहा कि ऐसी एक फ़िल्म बनाई। Next point we discussed was Alam Ara का आधार। सो यह फ़िल्म आलम आरा का आधार पारसी रंगमंच दैट इज़ पर्शियन रंगमंच नाटक के लोकप्रिय नाटक से बना है, इसकी स्क्रिप्ट राइटिंग। और नेक्स्ट पॉइंट वाज कम साधनों में निर्मित फ़िल्म दैट इज़ एम ईरानी ने स्वयं यह स्वीकार किया कि इस फ़िल्म को बनाने के समय उनके पास कोई संवाद लेखक नहीं था, गीतकार नहीं था, संगीतकार नहीं था, और ये सब के बावजूद भी उन्होंने केवल तीन इंस्ट्रूमेंट से तबला, हारमोनियम और गिटार की प्रयोग किया। केवल पार्श्व गायक के सहारे, यानी कि पीछे से गीत गाने वाले डब्ल्यू एम गांधे। Next point was Alam Ara की नवीन देन, जो पहली सारी फ़िल्मों के शूटिंग दिन में होती थी, लेकिन इसकी शूटिंग रात में हुई थी, जिससे आर्टिफिशियल लाइट की व्यवस्था की शुरुआत की गई। अब देखिए, हम नेक्स्ट पैराग्राफ में जाएँगे, पेज नंबर 61 में सेकंड पैराग्राफ देखिए। उस दौर में उनका मुकदमा, उनका केस मोहम्मद अली जिन्ना ने लड़ा, जो तब के मशहूर वकील हुआ करते थे। He was a famous advocate during those times. Whittle मुकदमा जीते and Whittle won the case और भारत की पहली बोलती फ़िल्म के नायक बने। And he again became the नायक, माने actor of the first movie Alam Ara, which was a talkie. उनकी कामयाबी आगे भी जारी रही। मराठी और हिंदी फिल्मों में वे लंबे समय तक नायक और स्टंटमैन के रूप में सक्रिय रहे। And he became uh, successful in his career. In Marathi and Hindi film, he became the uh, Nayak actor, hero of Marathi and Hindi film, and also he became stuntman के रूप में, stuntman, fighting, fighting करने वाला, फाइटिंग करना सिखाने वाला। इसके अलावा other than this, Alam Ara में सोहराब मोदी, पृथ्वीराज कपूर, याकूब और जगदीश सेठी जैसे अभिनेता भी मौजूद रहे। And these were the other actors in the movie Alam Ara. और आगे चलकर जो फिल्म उद्योग के प्रमुख स्तंभ बने, and they became very famous in the film industry. Next paragraph देखिए। यह फिल्म 14 मार्च 1931 को मुंबई के मैजेस्टिक सिनेमा में प्रदर्शित हुई। फिल्म 8 सप्ताह तक हाउसफुल चली और भीड़ इतनी उमड़ती थी कि पुलिस के लिए नियंत्रण करना मुश्किल हो जाया करता था। सो चिल्ड्रन देखिए, every single actor in this movie became significant figures in Bollywood history. The first movie theater where it was screened was the Majestic Cinema House, and people flooded from different directions to watch India's first talkie. The authority had to bring a police force to control the crowd. समीक्षकों ने इसे भड़कीली फैंटेसी फिल्म करार कर दिया था, मगर दर्शकों के लिए यह फिल्म एक अनोखा अनुभव थी। So for the people, those who came to watch the movie, it was a very strange experience for them. यह फिल्म दस हजार फुट लंबी थी और इसे चार महीनों की कड़ी मेहनत से, मेहनत हार्डवर्क से तैयार किया गया था। And the movie took 4 months to produce and the length of the film was 10,000 feet. It was a remarkable achievement that the film production company was able to produce the first talking movie with so many limitations. Next paragraph देखिए। सवाक फिल्मों के लिए पौराणिक कथाओं यानी कि एंशिएंट स्टोरीज, पारसी रंगमंच के नाटकों, पर्शियन ड्रामास एंड अरबी प्रेम कथाओं एंड अरेबियन लव स्टोरीज विषय के रूप में चुना गया था। एंड इनके अलावा कई सामाजिक विषयों वाली फिल्में भी बनी। And there were many films based on all these topics, and there were many other films which was, uh, the topic was based on social issues.
ऐसी ही एक फिल्म थी खुदा की शान, and such film was Khuda की शान। अंडरलाइन कीजिए। इसमें एक किरदार महात्मा गांधी जैसा था, and there was a character, किरदार, कैरेक्टर महा, लाइक महात्मा गांधी। इसके कारण सवाक सिनेमा को ब्रिटिश प्रशासकों ने, द ब्रिटिश रूलर्स ने दिस मूवी को, अ, तीखी नज़र का सामना करना पड़ा। Which means खुदा की शान एक ऐसा फिल्म था जिसमें महात्मा गांधी जैसा एक किरदार था। One character was there just like Mahatma Gandhi. So that this particular cinema had to face some difficulties from the British rulers. Next paragraph देखिए, सवाक सिनेमा के नए दौर की शुरुआत, न्यू बिगिनिंग स्टार्टेड। निर्माता निर्देशक अर्देशिर इतने विनम्र थे कि जब 1956 में आलम आरा के प्रदर्शन के 25 वर्ष पूरे होने पर उन्हें सम्मानित किया गया और उन्हें भारतीय सवाक फिल्मों का पिता, underline, and he was known as the father of Indian talkie movies, सवाक फिल्मों का पिता कहा गया। तो उन्होंने उस मौके पर कहा, and he said during that time, मुझे इतना बड़ा खिताब देने की ज़रूरत नहीं है, मैंने तो देश के लिए अपने हिस्से का ज़रूरी योगदान दिया है। And he did not, and he said that he doesn't want to take the credit, but he had given his contribution for the nation. जब पहली बार, नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए, जब पहली बार सिनेमा ने बोलना सीख लिया, when the movie started to talk, cinema में काम करने के लिए पढ़े लिखे अभिनेता अभिनेत्रियों की जरूरत भी हुई थी। Another problem happened was when the first talkie started, there were need of actors who are educated, क्योंकि सिनेमा में डायलॉग, अ, बोल, बोलना पड़ा था, उस समय पढ़ के बोलना पड़ा था। सिर्फ अभिनय से काम नहीं चलने वाला था। Acting will not help them, only acting will not help them. मूक फिल्मों के दौर में तो पहलवान जैसे शरीर वाले, स्टंट करने वाले और उछल कूद करने वाले अभिनेताओं से काम चल जाया करता था। अब उन्हें संवाद बोलना था और गायन की प्रतिभा की कद्र भी होने लगी थी। So in those times when silent movies were taken, there were पहलवान, like a wrestler who, uh, stunt करने वाले ये लोग थे, लेकिन जब डायलॉग बोलना पड़ा तो मामला कुछ गड़बड़ होने लगा। इसलिए आलम आरा के बाद आरंभिक सवाक दौर की फिल्में, इसलिए आलम आरा के बाद देखिए आरंभिक सवाक दौर की फिल्में। नेक्स्ट राउंड ऑफ टॉकी, कई गायक अभिनेता बड़े पर्दे पर नजर आने लगे। There were many गायक अभिनेता, the one who sing and act, the one who sing and does the acting. So they were given more importance because they were educated. Hindi Urdu भाषाओं का महत्व बढ़ा and the importance, the greatness of Hindi language as well as Urdu language has increased. Cinema में देह माने शरीर और तकनीक, तकनीक का अर्थ क्या है? टेक्निक। देह और शरीर की, देह और तकनीक की भाषा की जगह जन प्रचलित बोलचाल की भाषाओं का दाखिला हुआ। And other than the देह एंड तकनीक, बॉडी एंड टेक्निक, भाषा की जगह जन प्रचलित and most popular languages were been adapted to cinema. एक तरह की नई आज़ादी दी and this was a new freedom, this was a new step जिससे आगे चलकर हमारे दैनिक और सार्वजनिक जीवन का, now our daily and सार्वजनिक जीवन, पब्लिक लाइफ का प्रतिबिंब, reflection, that is our daily life and our public life का रिफ्लेक्शन फिल्मों में बेहतर होकर उभरने लगे। We could see in the movies. So that is a plus point for language also got importance. Next paragraph देखिए। अभिनेताओं अभिनेत्रियों की लोकप्रियता का असर उस दौर के दर्शकों पर भी खूब पड़ रहा था। And the influence of actors and actresses were increased. Madhuri नाम की फिल्म में नायिका सुलोचना की hair style and the actress hair style was trending. अब उस दौर में औरतों में लोकप्रिय थी this hair style. औरतें अपनी केश सज्जा, their hair decoration उसी तरह कर रही थी। अर्देशिर ईरानी की फिल्मों में भारतीय के अलावा, so other than the Indians, ईरानी कलाकारों ने भी अभिनय किया था। So in his most of the films, not only Indians, other than that Irani artists also were, um, acted. स्वयं आलम आरा भारत के अलावा श्रीलंका, बर्मा और पश्चिम एशिया में पसंद की गई। So, uh, other than India, this film was given established in Sri Lanka. This movie was released in Sri Lanka, Burma and Paschim Asia. Last paragraph देखिए। भारतीय सिनेमा के जनक, the father of Indian cinema, Was Phalke. Underline कीजिए, भारतीय सिनेमा के जनक फाल्के को सवाक सिनेमा के जनक अर्देशिर ईरानी की उपलब्धि को अपनाना ही था, क्योंकि वहां से सिनेमा का एक नया युग, अ न्यू इरा शुरू हो गया था। Begun, a new era was begun because भारतीय सिनेमा के जनक फाल्के को सवाक सिनेमा के जनक अर्देशिर ईरानी की उपलब्धि को अपनाना ही था, because क्योंकि from there a new era started. Cinema के लिए एक new era started. So truly we can say that the chapter is a remarkable depiction of the success of India's first talkie. इसी से इस पाठ का जो वीडियो है यहाँ पे समाप्त होती है। धन्यवाद।